Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 17 नवंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और Monthly PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से current affairs funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा पीडीएफ मटेरियल है जिसमें आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे पीडीएफ कोर्स संबंधित यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देखेंगे जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। What does S stand for in the grouping of BRICS nations? पूछ रहे हैं कि ब्रिक राष्ट्रों के समूह में एस का क्या अर्थ है। बी आर आई सी एस में एस का क्या अर्थ है ये आपको बताना है। ऑप्शंस हैं स्वीडन, श्रीलंका, सिंगापुर या फिर साउथ अफ्रीका। काफ़ी इजी क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर कर दीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे। विच स्टेट अप्रूव्ड मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना, एकलव्य प्रशिक्षण योजना, Guruji student credit card Yojana and मुख्यमंत्री सारथी योजना? पूछ रहे हैं कि किस राज्य ने मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना, एकलव्य प्रशिक्षण योजना, गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना और मुख्यमंत्री सारथी योजना को मंजूरी दी है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, झारखंड। तो देखिए, झारखंड कैबिनेट ने स्टूडेंट्स के लिए कुछ एजुकेशन संबंधित योजनाएं, स्कीम्स को अप्रूव किया है और जो युवा हैं उनके लिए कुछ स्किल डेवलपमेंट संबंधित स्कीम्स को अप्रूव किया है। तो टोटल चार इस तरह की स्कीम्स हैं, नाम मैं आपको बता चुका हूँ, ये सभी स्कीम्स हैं। मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना, एकलव्य प्रशिक्षण योजना, गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना और मुख्यमंत्री सारथी योजना। बाकी आपको जाना चाहिए झारखंड के बारे में, स्थापना 15 नवंबर साल 2000 को हुई थी। चीफ मिनिस्टर हेमंत सोरेन हैं, गवर्नर यहाँ के रमेश बैस हैं, कैपिटल रांची है। और सबसे महत्वपूर्ण यहाँ के फेस्टिवल्स के बारे में जानिएगा, करम, सरहुल, ये कई बार पूछा जाता है एग्जाम में, बहुत बार पूछा जा चुका है ये। तुसु परब, रोहिणी, बागता परब, सोहराई, सोहराई तो और भी राज्यों में मनाया जाता है, झारखंड में भी मनाया जाता है, और जानी शिखर, ये हर बारह साल में मनाया जाता है, जानी शिखर। तो ये सभी महत्वपूर्ण फेस्टिवल्स हैं झारखंड से संबंधित, ये आप याद रखिएगा।
The eighteenth edition of Indo US joint training exercise Yudh Abhyas 2022 is scheduled to be conducted in which state? Bharat America संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास युद्ध अभ्यास 2022 का 18वां संस्करण किस राज्य में आयोजित होने वाला है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है उत्तराखंड। तो आपको जानना चाहिए Indo US joint training exercise Yudh Abhyas 22 ये एटीन्थ एडिशन है और इस महीने उत्तराखंड में कंडक्ट होने वाला है। न्यूज़ तो इस तरह से आ रही है कि ये शुरू हो चुका है जो उत्तराखंड में चमोली डिस्ट्रिक्ट में जो औली जगह आती है यहाँ पर, लेकिन ऑफिशियली अभी जगह किस जगह पर हो रही है ये बताया नहीं गया है आर्मी की ओर से। आपको जानना चाहिए जो एक्सरसाइज युद्ध अभ्यास है ये एनुअली कंडक्ट की जाती है भारत और यूएसए के बीच में, तो रोटेशन के हिसाब से चलती है। पिछली बार जो 2021 की थी वो यूनाइटेड स्टेट्स में हुई थी। आपको जानना चाहिए यूएस आर्मी की ओर से जो इनकी इलेवेंथ एयरबोर्न डिवीज़न की सेकंड ब्रिगेड है, यहाँ के सोल्जर्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं और भारत की ओर से असम रेजिमेंट के जो सोल्जर्स हैं वो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। Which edition of the coastal defence exercise Sea Vigil 22 was conducted by the Indian Navy recently? हाल ही में भारतीय नौसेना द्वारा तटीय रक्षा अभ्यास सी विजिल 22 का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है थर्ड। तो आपको जानना चाहिए कि इंडियन नेवी ने largest nation wide coastal defence exercise, इसका नाम सी विजिल 22 है, इसकी शुरुआत कर दी है और इस बार जो ये एडिशन रहा इसका थर्ड एडिशन रहा है। तो ये कोस्टल डिफेंस एक्सरसाइज, इसका नाम है सी विजिल 22। अच्छा, एक और एक्सरसाइज यहाँ पर इंडियन नेवी द्वारा की गई इसी नवंबर के महीने में, इसका नाम है प्रस्थान। ये प्रस्थान कहाँ पर की गई है? मुंबई शोर पर, ऑफ शोर पर, मुंबई के तट पर की गई है। कहाँ पर? ओएनजीसी के प्लेटफॉर्म पर। तो आपको जानना चाहिए जो ये प्रस्थान एक्सरसाइज है ये वेस्टर्न नेवल कमांड के अंतर्गत की जाती है साल में दो बार। What type of creature is Phryges, the mascot for the 2024 Paris Olympics and Paralympics? 2024 Paris Olympic और पैरालंपिक का शुभांकर फ्रिजेस किस प्रकार का क्रिएचर है, प्राणी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है अ लिबर्टी कैप। देखिए आप देख रहे हैं एक कैप की तरह है ये, है ना, लिबर्टी कैप है। जानेंगे इसके बारे में, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो आपको जानना चाहिए जो पेरिस 2024 के ऑर्गेनाइजर्स हैं, इन्होंने जो समर ओलंपिक होने वाला है यहाँ पेरिस में और पैरालंपिक गेम्स होने वाले हैं, इनके लिए ऑफिशियल मास्कोट शुभंकर लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है फ्रीजस। तो ये ऑफिशियल मास्कोट है। क्या है ये ओरिजिनली, क्या है ये? रेड कैप्स हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं रेड कैप्स हैं ये, और फ्रांस में जो फ्रीडम है उसको रिप्रेजेंट करते हैं।
जो फ्रीडम मूवमेंट फ्रांस में चला था उसको ये रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि फ्रांस में हो रहे हैं इसलिए फ्रांस की फ्रीडम को ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं रेड कैप्स। इनको बोला गया है फ्रीगेस, फ्रीजेस। तो आपको जानना चाहिए जो फ्रीजेस है ये आखिर आया कहाँ से, ये शब्द आया कहाँ से। तो देखिए जो टर्की है यहाँ पर एक एंशिएंट ग्रीक किंगडम हुआ करती थी, उसका नाम था फ्रीजिया। तो वहाँ पर जो एनस्लेव्ड पीपल थे जब वो फ्री हो गए तो उनके द्वारा इस तरह की कैप्स पहनी गई थी, तो उसी को फ्रेंच रेवोल्यूशन का सिंबल बनाया गया था, इसलिए अब इसको ऑफिशियल मास्कट बनाया गया है पेरिस 2024 ओलंपिक्स गेम्स का। बाकी आपको जानना चाहिए जो 2024 में समर ओलंपिक्स होने वाले हैं, जो कि ऑफिशियली आप कहेंगे कि तैंतीसवां समर ओलंपिक पेरिस में होने वाले हैं, ये 26 जुलाई से 11 अगस्त 2024 तक चलेंगे और ब्रेक डांसिंग इसमें डेब्यू कर रहा है ओलंपिक इवेंट के तौर पर। ISRO has successfully conducted the hot test of which cryogenic engine. ISRO ने किस क्रायोजेनिक इंजन का सफलतापूर्वक हॉट परीक्षण किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है CE ट्वेंटी। तो देखिए इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी कि इसरो, इसने CE ट्वेंटी क्रायोजेनिक इंजन का हॉट टेस्ट कंडक्ट किया है, जो कि एल वी एम थ्री, जिसे कि पहले हम G S L V mark three के नाम से जानते थे, इसके लिए डेवलप किया गया है और इसका जो थ्रस्ट लेवल है वो 21.8 टन तक जो है बढ़ा दिया गया है। आपको जानना चाहिए अब ये जो C E twenty cryogenic engine है ये एल वी एम थ्री की पेलोड कैपेसिटी को बढ़ा देगा, 450 के जी तक कर देगा। आपको जानना चाहिए हाल ही में इसरो ने जो G S L V mark three है तो उसको रीडिज़ाइन किया और उसका नाम अब हो गया है launch vehicle mark three, L V M three. आपको बता दें इंडिया का हैवीएस्ट लॉन्च व्हीकल है। तीन स्टेज इस व्हीकल में है, टू सॉलिड मोटर स्टेप्सॉन्स, एक लिक्विड प्रोपेलेंट कोर स्टेज और एक है क्रायोजेनिक स्टेज। साथ ही आपको जानना चाहिए हमने हाल ही में ये भी देखा था कि वन वेब की 36 सैटेलाइट्स इसी L V M three launch vehicle द्वारा ऑर्बिट में प्लेस की गई थी। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए हाल ही में 2009 में इसरो द्वारा रीसेट टू सैटेलाइट लॉन्च की गई थी, तो अब उसने एक अनकंट्रोल्ड री एंट्री मारी है अर्थ में वापस और ये इंडियन ओशन में आकर जो है गिरी है जकार्ता के पास में। इसरो के बारे में तो आप जानते हैं, हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु में है और चेयरमैन एस सोमनाथ हैं। इसकी स्थापना कई बार पूछी जाती है, याद रखिएगा 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर, नाइनटीन सिक्सटी नाइन।
फाउंडर विक्रम साराभाई रहे हैं। अच्छा, ये आप जानिएगा कुछ इसरो से संबंधित जो केंद्र हैं ये भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए अगर मैं आपको खास खास बताऊं तो तीसरे नंबर का you are Rao satellite centre और चौथे नंबर का इसरो प्रोपल्सन कॉम्प्लेक्स, ये महेंद्रगिरी में है। और सिक्स्थ सिक्स नंबर पर जो है स्पेस एप्लीकेशन सेंटर अहमदाबाद, ये भी कई बार पूछा जाता है। साथ ही national remote sensing centre Hyderabad, ये भी कई बार पूछा जाता है। देखिए हैदराबाद में ना बहुत महत्वपूर्ण इंस्टीट्यूट्स हैं, अगर आप लिस्ट देखेंगे ना तो आपको बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैदराबाद में नजर आएंगे और ये एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। तो आप एक पेज पर क्या कीजिएगा, इस जो महत्वपूर्ण जो हमारे देश में सेंटर्स हैं तो हैदराबाद लिख के सबकी एक साथ जितने भी हैदराबाद में सबकी लिस्ट बना लीजिएगा, कई बार पूछे जाते हैं। हैदराबाद में काफ़ी महत्वपूर्ण हैं जो इंस्टीट्यूट्स हैं, कई सारे हैं। साथ ही नौवें नंबर पर देखिएगा master control facility Hassan and Bhopal, ये भी कई बार एग्जाम्स में पूछा जाता है, अलग-अलग एग्जाम्स में। अच्छा, आपने ये देखा सातवें नंबर पर नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर, और यहाँ पर देखिए पंद्रहवें नंबर पर है Indian Institute of Remote Sensing, ये देहरादून में है। साथ ही सोलह नंबर पर देखिए फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी अहमदाबाद, ये भी कई बार पूछा जाता है। Who will be honoured with Satyajit Ray Lifetime Achievement Award 2022? Satyajit Ray Lifetime Achievement Award 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा कार्लोस सौरा। तो देखिए Spanish film director and writer हैं कार्लोस सौरा, इनको Satyajit Ray Lifetime Achievement Award 2022 से सम्मानित किया जाएगा। किस इवेंट में? जो फिफ्टी थर्ड एडिशन होने वाला है International Film Festival of India का गोवा में। यहाँ ये जो फेस्टिवल है ये 20 नवंबर से 28 नवंबर तक चलने वाला है। आपको जानना चाहिए फ्रांस यहाँ पर स्पॉटलाइट कंट्री है इस फेस्टिवल के लिए। और अगर हम बात करें Austrian film Alma and Oscar, जिसको डायरेक्ट किया गया है डाइटर बर्नर के द्वारा, ये इस एनुअल फेस्टिवल को, इस International Film Festival of India की ओपनिंग करेगी, इस फिल्म के साथ ओपनिंग होगी। और जो परफेक्ट नंबर है, ये जो फिल्म है ये क्लोजिंग इवेंट में दर्शाई जाएगी, दिखाई जाएगी। अच्छा, वहीं अगर हम इंडियन पैनोरमा की बात करें तो इंडियन पैनोरमा की शुरुआत होगी कन्नड़ फिल्म हदिनेलेट्टू के साथ, और जो अंत होगा वो होगा the show must go on इस फिल्म के साथ। Which grouping has launched a 1.4 billion US dollar fund to tackle the next global pandemic? अगले वैश्विक महामारी से निपटने के लिए किस समूह ने 1.4 बिलियन यूएस डॉलर का फंड लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है जी ट्वेंटी। तो यहाँ आपको जानना चाहिए G twenty health and finance ministers ने 1.4 बिलियन यूएस डॉलर का फंड लॉन्च किया है to tackle the next global pandemic. अगली कोई ग्लोबल पेंडेमिक यदि आ जाती है तो उससे निपटने के लिए 1.4 बिलियन यूएस डॉलर का फंड यहाँ पर लॉन्च किया है G twenty health and finance ministers के द्वारा।
आपको जाना चाहिए कि जी ट्वेंटी समिट 2022 में कहाँ चल रही है? बाली, इंडोनेशिया में संपन्न हो चुकी है। ये सत्रहवीं मीटिंग रही है जी ट्वेंटी की और नूसा दुआ बाली इंडोनेशिया में ये हुई 15 से 16 नवंबर के बीच में। इसका मोटो रहा रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रोंगर। भारत के जो हमारे प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, इन्होंने भी यहाँ पर पार्टिसिपेट किया। अच्छा, यहाँ पर इन्होंने बाली में लार्जेस्ट मैनग्रोव फॉरेस्ट है यहाँ के, जिनका नाम है तमन हुतान राया गुरा राय। तो ये क्या है? मैनग्रोव फॉरेस्ट है। तो यहाँ पर इन्होंने मैनग्रोव्स को भी प्लांट किया है, जितने भी लीडर्स आए, मोदी साहब ने भी किया है। Which campaign was launched by India at COP twenty seven Sharm el Sheikh Egypt? COP twenty seven Sharm el Sheikh मिस्र में भारत द्वारा कौन सा अभियान शुरू किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी है, इन our life time. तो देखिए, national museum of natural history जो कि ministry of environment forest and climate change के तहत आता है, इसने United Nations Development Programme UNDP के साथ मिलकर एक कैंपेन लॉन्च किया है जिसका नाम है इन our life time. तो इस कैंपेन का मकसद क्या है? जो यूथ है, जो युवा है 18 से 23 साल तक का, तो उसको एनकरेज करना कि वो सस्टेनेबल लाइफ स्टाइल को अपनाए और इसी तरह का मैसेज दुनिया में दे। तो ये कैंपेन जो है यूथ को रिकॉग्नाइज करता है पूरे विश्व से कि वो क्लाइमेट एक्शन संबंधित इनिशिएटिव्स को जो है देश भर में फैलाए। आपको बता दें ये जो ये जो कैंपेन है ये शर्म अल शेख में जो ये इवेंट हो रहा है सी ओ पी ट्वेंटी सेवन, यहीं पर लॉन्च किया गया भारत द्वारा। साथ ही आपको जानना चाहिए, भारत ने इसी कॉन्फ्रेंस के दौरान अपना long term low emission development strategy इसको भी सबमिट किया है United Nations Framework Convention on Climate Change को। आप सभी जानते हैं कि भारत 2025 तक एथेनॉल ब्लेंडिंग 20% करने की राह पर है। साथ ही इसी सी ओ पी ट्वेंटी सेवन की जो मीटिंग चल रही है, इसी के साइडलाइन में जो बेसिक ग्रुप है, बेसिक ग्रुप का मतलब जानिए कि ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका, इंडिया और चाइना, ये भी कई बार पूछा जाता है, ठीक है। तो इनकी भी एक मीटिंग हुई है। साथ ही आपको जानना चाहिए इसी मीटिंग के दौरान जो ये ट्वेंटी सेवन सी ओ पी चल रहा है, इसी के दौरान जो जी सेवन नेशंस हैं इन्होंने एक प्लान लॉन्च किया है जिसका नाम है ग्लोबल शील्ड। तो ये ग्लोबल शील्ड प्लान क्या है? इसका मकसद ये है कि जो डिज़ास्टर हिट कंट्रीज़ हैं, ठीक है, उनको एक क्लाइमेट फंड प्रोवाइड कराना, जो भी डिज़ास्टर हिट कंट्रीज़ हैं उनको क्लाइमेट फंड प्रोवाइड कराना। तो इस प्लान का नाम है ग्लोबल शील्ड। पूछा जा सकता है कि ग्लोबल शील्ड किस ग्रुपिंग से संबंधित है, आंसर होगा जी सेवन नेशंस। और इसको कोऑर्डिनेट कौन कर रहा है? जर्मनी और वी ट्वेंटी ग्रुप। वी ट्वेंटी मतलब vulnerable twenty group of ministers of the climate vulnerable forum.
Which university has been selected for the Maulana Abul Kalam Azad MAKA Trophy 2022? Maulana Abul Kalam Azad trophy 2022 के लिए किस विश्वविद्यालय को चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर। तो देखिए Ministry of Youth Affairs and Sports इन्होंने नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड 2022 अनाउंस कर दिए हैं और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया द्वारा ये अवार्ड 30 नवंबर 2022 को दिए जाएंगे। आपको जानना चाहिए मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2022 ये शरद कमल अचंता को दिया जाएगा, टेबल टेनिस के प्लेयर हैं, और 25 स्पोर्ट्स पर्सन्स को अर्जुना अवार्ड दिए जाएंगे। साथ ही आपको जानना चाहिए गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर इनको मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी 2022 दी जाएगी। ये जो आप राइट साइड पर देख रहे हैं ये ये ट्रॉफी है। अच्छा, किन किन को मिलेगा ये अवार्ड, इसकी लिस्ट मैं टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा क्योंकि लंबी लिस्ट है। उसमें खास करना आप ये देखिएगा द्रोणाचार्य अवार्ड भी दिए जाते हैं, तो जिन लोगों को द्रोणाचार्य अवार्ड दिए जा रहे हैं वो किस खेल के कोच हैं ये आप ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि द्रोणाचार्य अवार्ड कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो टेलीग्राम आप ज्वाइन कर लीजिए current affairs funda, या फिर अपने आप भी लिस्ट आप उसको नेट से देख सकते हैं, ठीक है। Ghattamaneni Krishna, who passed away recently, was a veteran actor known for his works predominantly in which cinema? अनुभवी अभिनेता घट्टमनेनी कृष्णा, जिनका हाल ही में निधन हो गया, मुख्य रूप से तेलुगु सिनेमा में अपने काम के लिए जाने जाते थे। तो सही आंसर ऑप्शन बी है। आपको जानना चाहिए वेटरन तेलुगु एक्टर और जो तेलुगु सुपरस्टार है महेश बाबू, इनके फादर मिस्टर कृष्णा, इनका हाल ही में हैदराबाद में निधन हो गया 80 वर्ष की आयु में। साल 2009 में इन्हें पद्म भूषण से भी भारत सरकार द्वारा सम्मानित किया गया था और 1989 में ये कांग्रेस पार्टी से एमपी भी इलेक्ट हो चुके हैं। एक और ऑबिचुरी हम इसी के साथ देखेंगे, दोनों ऑबिचुरी को मैं एक साथ ले रहा हूँ। अमेरिकन एक्टर केविन कॉनरॉय, जिन्होंने कि बैटमैन को अपनी वॉइस दी थी, जो ये शो था बैटमैन द एनिमेटेड सीरीज़, इसमें बैटमैन को अपनी वॉइस इन्होंने दी थी, इनकी वॉइस थी उसमें, तो इनका भी हाल ही में निधन हो गया 66 की एज में। French President Emmanuel Macron announced the end of decade long military operations in the Sahel. What is the name of the operation? France के राष्ट्रपति एमेनुअल मैक्रोन ने साहिल में एक दशक से चल रहे सैन्य अभियानों की समाप्ति की घोषणा की है। ऑपरेशन का नाम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा ऑपरेशन बरकाने। देखिए फ्रेंच प्रेसिडेंट है एमानुएल मैक्रोन, तो इन्होंने अनाउंस किया है कि अफ्रीका का जो नॉर्थ अफ्रीका में आता है रीजन, साहिल रीजन, तो यहाँ पर जो पिछले 10 सालों से लगभग जो बारखाने एंटी जिहादिस्ट मिशन चल रहा है, इसको अब हम समाप्त कर रहे हैं और कुछ नई स्ट्रेटजी पर हम कार्य करेंगे अपने अफ्रीकी देशों के साथ मिलकर। तो इस ऑपरेशन का नाम रहा ऑपरेशन बरखाने।
आपको बता दें इस साल फरवरी से ये ऑपरेशनल नहीं है और फ्रांस ने माली से भी अपनी जो मिलिट्री है उसको वापस बुला लिया है। आपको जानना चाहिए इस मिशन को साल 2013 में लॉन्च किया गया था, क्योंकि माली और जो भी कंट्रीज़ हैं इस साहिल रीजन में, यहाँ पर इंसर्जेंसी की घटनाएँ काफ़ी बढ़ रही थी, जो कि al Qaeda, Daesh, I S I, I S I S terror group से जो संबंधित थी। तो इन्हीं को दबाने के लिए, इन एक्टिविटीज़ को दबाने के लिए फ्रांस द्वारा और भी कई सारे पार्टनर कंट्रीज रहे, पर मेनली जो लीड कर रहा था वो फ्रांस कर रहा था। इसके द्वारा ये ऑपरेशन लॉन्च किया गया था, जैसे नाइजर में, चाड में और बुर्किना फासो, मॉरिटानिया में, इन सभी कंट्रीज़ में। Which agency release the first edition of its in house vigilance magazine Subodh? किस एजेंसी ने अपनी इन हाउस सतर्कता पत्रिका सुबोध का पहला संस्करण जारी किया? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है एनएमडीसी। तो आपको जानना चाहिए एनएमडीसी ने एक एनएमडीसी का जो विजिलेंस डिपार्टमेंट है, तो इन्होंने अपनी इन हाउस विजिलेंस मैगजीन का फर्स्ट एडिशन लॉन्च किया है अपने हेड ऑफिस हैदराबाद में। इस मैगजीन का नाम है सुबोध। एनएमडीसी के सीएमडी सुमित देव है। साथ ही एनएमडीसी एक और न्यूज़ की वजह से चर्चा में रहा। इन्होंने यहाँ पर चैंपियन ऑफ चैंपियंस अवार्ड जीता है। कहाँ पर? Sixteenth PRCI global communication conclave 2022 में। तो इनको कई सारे अवार्ड्स यहाँ पर दिए गए हैं, जिनमें कि most resilient company of the year, internal communication campaign, corporate browsers, best PSC implementing CSR, इन सभी में इसने गोल्ड अवार्ड्स जीते हैं इन सभी कैटेगरीज में। Which of the following has won the National Award for Entrepreneurship in Agriculture at the National Conference on Horticulture Value Chains in Pune? निम्नलिखित में से किसने पुणे में बागवानी मूल्य श्रृंखलाओं पर राष्ट्रीय सम्मेलन में कृषि में उद्यमिता के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा इनोटेरा। देखिए क्वेश्चन मैंने इसलिए लिया है क्योंकि आप देखेंगे कि बैंकिंग एग्जाम में कभी-कभी एक दो क्वेश्चन एग्री बिजनेस से संबंधित आ जाता है, है ना, तो इसलिए एग्री बिजनेस की न्यूज़ भी हमें छोड़नी नहीं है। तो देखिए इनोटेरा जो कि एक Swiss Indian agritech platform company है, इसे national award for entrepreneurship in agriculture ये जीता है। कहाँ पर? National conference on horticulture value chain जो कि पुणे में हुआ है। साथ ही आपको जानना चाहिए कि जो हमारे यूनियन एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं नरेंद्र सिंह तोमर, इन्होंने twenty ninth regional workshop of Krishi Vigyan Kendra of Madhya Pradesh and Chhattisgarh, इसको भी हाल ही में इनोग्रेट किया है। ये सभी एग्रीकल्चर से संबंधित न्यूज़ है। एक और न्यूज़ हम इसी तरह की देखेंगे, ये भी महत्वपूर्ण आप कह सकते हैं। क्रिकेटर अजिंक्य रहाणे, इन्होंने एक करोड़ रुपए का सीड फंड अनाउंस किया है एग्रीटेक स्टार्टअप्स के लिए under his initiative Ajinkya Rahane and associates. और इसमें इन्होंने एमओयू साइन किया है Maratha chamber of commerce industries and agriculture MCCIA के साथ।
In November, which neo banking fintech has received in principle approval from the Reserve Bank of India for a payment aggregator gateway license? नवंबर में किस नव बैंकिंग फिनटेक को भुगतान एग्रीगेटर गेटवे लाइसेंस के लिए भारतीय रिजर्व बैंक से सैद्धांतिक मंजूरी मिली है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए है ओपन। तो देखिए ओपन एक न्यू बैंकिंग फिनटेक प्लेटफॉर्म है, तो इसने जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है इससे सैद्धांतिक रूप से इन प्रिंसिपल अप्रूवल प्राप्त कर लिया है पेमेंट एग्रीगेटर गेटवे के तौर पर कार्य करने के लिए। पेमेंट एग्रीगेटर क्या होता है मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, तो आप सबको जानना चाहिए जो ये ओपन है ये एक प्लेटफॉर्म है जो कि all in one finance platform है एसएमईज के लिए और स्मॉल बिजनेसेस के लिए। और जो इसके को फाउंडर एंड सीईओ हैं ये अनीस अच्युतन है। Which state banned the public display of firearms and songs promoting gun culture and violence? किस राज्य ने बंदूक संस्कृति और हिंसा को बढ़ावा देने वाले फायर आर्म्स और सॉन्ग्स के सार्वजनिक प्रदर्शन पर प्रतिबंध लगा दिया है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा पंजाब। तो देखिए पंजाब गवर्नमेंट ने जो इस तरह के सॉन्ग्स हैं जो कि गन कल्चर को प्रमोट करते हैं या फिर वायलेंस दिखाते हैं या फिर फायर आर्म्स करते हुए दिखाते हैं, इस तरह के जो भी एक्टिविटीज़ हैं उनको बैन कर दिया है। ठीक है, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को सही करने के लिए, क्योंकि हाल ही में हम देखते भी हैं सॉन्ग्स में जो पंजाबी सिंगर्स हैं वो गन के साथ दिखेंगे, है ना, तो उससे क्या है गलत मैसेज आता है, ऐसा लगता है इसे गन कल्चर को ये प्रमोट कर रहे हैं और वायलेंस को ग्लोरीफाई कर रहे हैं। तो कुछ सॉन्ग्स ऐसे भी आते हैं, आप आपने देखा होगा पंजाबी सॉन्ग्स में, तो इसी के तहत ये कदम उठाया गया है। World Philosophy Day celebrated every third Thursday of November. विश्व दर्शन दिवस नवंबर के हर तीसरे थर्सडे को मनाया जाता है। ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी है। तो आपको जानना चाहिए वर्ल्ड फिलोसफी डे ये एक इंटरनेशनल डे है जो कि यूनेस्को द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है और सबसे पहले इक्कीस नवंबर 2002 को किया गया था। ये नवंबर का जो थर्ड थर्सडे आता है उस दिन सेलिब्रेट किया जाता है, तो इस बार 16 नवंबर को ये सेलिब्रेट किया जा रहा है under the theme the human of the future, ये थीम रहेगा। Gross collection of tax on corporate and individual earnings jumped nearly what percent so far in the current fiscal year to 10.54 lakh crore rupees. Corporate और व्यक्तिगत आय पर कर का सकल संग्रह चालू वित्त वर्ष में अब तक लगभग कितने प्रतिशत बढ़कर दस दशमलव पाँच चार लाख करोड़ रुपए हो गया है? ऑप्शन आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन भी है थर्टी वन। तो देखिए जो ग्रोस कलेक्शन है टैक्स का कॉर्पोरेट और इंडिविजुअल अर्निंग्स पे, तो इसमें उछाल देखने को मिला है थर्टी वन परसेंट का और करंट फिस्कल ईयर में दस दशमलव पाँच चार लाख करोड़ रुपए पहुंच गया है।
जो टैक्स है ना, जो वो कॉरपोरेट और इंडिविजुअल पर जो इंडिविजुअल अर्निंग पर जो टैक्स लगता है ग्रॉस कलेक्शन, उसकी वैल्यू बताई गई है दस दशमलव पाँच चार लाख करोड़ हो गया है। और इसमें 41% ग्रोथ मिली जो है वो पर्सनल इनकम टैक्स से आई है, 22% इंक्रीज देखने को मिला है कॉर्पोरेट टैक्स रेवेन्यूज़ में। बाकी आपको जानना चाहिए बजट ने एस्टिमेट किया था कि जो डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन है चौदह दशमलव दो जीरो लाख करोड़ रहेगा इस फिस्कल में। What is India's economic growth forecast for the calendar year 2022 according to Moody's? Moody's के अनुसार कैलेंडर वर्ष 2022 के लिए भारत की आर्थिक वृद्धि का पूर्वानुमान क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है सेवन परसेंट। तो देखिए मूडीज इन्वेस्टर सर्विसेज इन्होंने अपनी report global macro outlook twenty twenty three twenty four global economy faces a reckoning over inflation, geopolitics and policy trade offs, इस रिपोर्ट में जो भारत की इकोनॉमिक ग्रोथ फोरकास्ट है उसको 70 बेसिस पॉइंट से लोअर कर दिया है और कितना कर दिया है सेवन परसेंट। किसके लिए? कैलेंडर ईयर 2022 के लिए। तो जो मूडीज़ है इनका मूड कई बार बदलता रहता है, इसलिए ये जो फोरकास्ट है इसको घटाते बढ़ाते रहते हैं। अच्छा, जल्दी से रिवाइज करेंगे और किस किस ने किया था, हमने क्या क्या पढ़ा है। देखिए हमने देखा कि आईएमएफ ने भी जो जीडीपी फोरकास्ट है करंट फिस्कल ईयर के लिए उसको 6.8 परसेंट कर दिया है 7.4 परसेंट से। वर्ल्ड बैंक ने कितना कर दिया है 6.5 परसेंट, एडीबी ने कर दिया है 7 परसेंट, फ्यूचर ने किया है 7 परसेंट, आरबीआई ने भी 7 परसेंट किया हुआ है, एस एंड पी ग्लोबल ने किया हुआ है 7.3 परसेंट और ओईसीडी ने किया हुआ है 6.9 परसेंट। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और आपके काम आएगा। Olympic medalist PC Mary Kom, PV Sindhu, Mirabai Chanu and Gagan Narang are among how many eminent sport persons elected as members of the Indian Olympic Association Athletes Commission? Olympic पदक विजेता MC Mary Kom, PV Sindhu, Mirabai Chanu और गगन नारंग कितने प्रतिष्ठित खिलाड़ियों में से हैं जिन्हें भारतीय ओलंपिक संघ के एथलीट आयोग के सदस्य के रूप में चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा टेन। तो आपको जानना चाहिए कि 10 एमिनेंट स्पोर्ट पर्सन्स को Indian Olympic Association Athletes Commission के मेंबर के तौर पर इलेक्ट किया गया है, जिनमें MC Mary Kom, PV Sindhu, Mirabai Chanu, Gagan Narang शामिल हैं। आपको बता दें इन सभी टेन इलेक्टेड मेंबर्स हैं, पाँच मैन हैं और पाँच विमेन हैं। तो इनके अलावा जो हमने ऊपर चार नाम देखे, चार ही देखे ना, हाँ चार, इनके अलावा अगर हम और सिक्स नेम देखें तो इसमें ये है शिवा केशवन, शरद कमल, रानी रामपाल, भवानी देवी, बजरंग लाल और ओम प्रकाश सिंह करहाना।
Which of the following has signed an MOU with the RBI for collaboration in the field of regulation and supervision of regulate, regulated entities? निम्नलिखित में से किसने विनियमित संस्थाओं के विनियमन और पर्यवेक्षण के क्षेत्र में सहयोग के लिए आरबीआई के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा आईएफएससीए। तो देखिए आईएफएससीए यानी कि International Financial Services Centres Authority, इसने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के साथ MOU memorandum of understanding sign किया है। किस लिए? For collaboration in the field of regulation and supervision of regulated entities in their respective jurisdiction. आप सभी जानते हैं दोनों ही रेगुलेटर के तरह कार्य करते हैं, आरबीआई और आईएफएससीए, है ना। तो अपने अपने ज्यूरिडिक्शन में जो भी इनके तहत एंटिटीज़ आती हैं जिनको रेगुलेट करते हैं, तो उनसे संबंधित एक कोलैबोरेशन इन दोनों एजेंसी ने साइन किया है। आपको जानना चाहिए जो International Financial Services Centres Authority है, इसकी स्थापना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा की गई थी to develop and regulate international financial services centres in India. तो भारत में जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज सेंटर्स हैं उनको डेवलप करने और उनको उनको रेगुलेट करने के लिए इसकी स्थापना की गई थी 27 अप्रैल 2020 को under the International Financial Services Centres Authority Act 2019 के तहत। इसका हेडक्वार्टर्स गिफ्ट सिटी गांधीनगर में है और एट प्रेजेंट गिफ्ट आईएफएससी ये made in International Financial Services Centre है इंडिया में। बाकी आपको जानना चाहिए इंजेती श्रीनिवास इसके चेयरपर्सन हैं। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर हम देखने वाले हैं अब। World Thrift Day is observed on which day? देखिए वर्ल्ड वाइड 31 अक्टूबर को मनाया जाता है, लेकिन भारत में हम 30 अक्टूबर को एक दिन पहले इसको मनाते हैं। थीम इसका रहा saving prepares you for the future. Which IIT launched Punch the Plastic Drive? Answer is IIT Madras. Karmayogi is the biography of which person? E Sreedharan. World Psoriasis Day is observed on which day? Answer is October 29th. और इसका जो थीम रहा इस बार ये रहा unloading psoriatic disease. FTX is which country based crypto currency exchange? Answer is Bahamas. तो ये जो है बैंकरप्ट हो चुका है जो एफटीएक्स है, ठीक है, तो इसलिए ये काफ़ी चर्चा में बना हुआ है। देखिए आरबीआई कई बार कह रही थी कि क्रिप्टो करेंसी के पे जो है विश्वास ना करें ना करें। आरबीआई जो है कई ऐसे काम करता है जिससे मतलब अगर आरबीआई को आप देखें ना तो और जो देशों के सेंट्रल बैंक हैं उनसे कई आगे हैं। आरबीआई की अगर हम बात करें, आरबीआई और सेबी ये दोनों एंटिटीज़ ऐसी हैं जो कई बार भारत को क्राइसिस से बचाती हैं। कई सारे आप ऑर्डर देखेंगे जब ये किसी पर बैन लगाती हैं, है ना, या फिर मार्केट से प्रोहिबिट करती हैं, तो उनके पीछे बहुत सॉलिड रीज़न होता है। उसका इम्पैक्ट अगर ऐसा ना करें तो देखने के लिए मिल सकता है, ठीक है। जो क्राइसिस आते हैं ना स्टॉक एक्सचेंज इन सब में, तो वो इसी वजह से आते हैं अगर सही से रेगुलेट ना किया जाए। तो आरबीआई और सेबी ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग ऑर्गेनाइजेशन हमारे देश में।
Public Service Broadcasting Day is celebrated every year on which day? Answer is 12th November. Who bagged the gold medal in the 10th National Cube Championship held in Ghatkopar, Mumbai? Answer is Mohammad Ashar Chasti. ये श्रीनगर जम्मू एंड कश्मीर से हैं। From 2022 onwards, 3rd November will be celebrated as the International Day of Biosphere Reserves. तो आप सभी ने बिल्कुल सही आंसर दिया इन क्वेश्चंस के। इसी तरह से पार्टिसिपेट आप करते रहिए। आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं। When was the POCSO Act passed? Where is the National Geophysical Research Institute located? Which ministry launched the Green Energy Open Access Portal? Army Chief General Manoj Pandey on November 13 left for which country? Who became the first batter to complete 4000 runs in T20 internationals? PM Narendra Modi inaugurated Oyo Ekta Houseboat in which district of Gujarat? Cabinet approved signing of memorandum of understanding between India and which country on cooperation in the field of water resources development and management. तो इन सात क्वेश्चंस के आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का इस सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.